हेलो डिर फेंड स्वागत आप सभी का आई टेई स्टेटी पॉइंट में और मैं हूँ भी शोक्षिंग कल की क्लास थोड़ी से डिस्टर्ब हो गई थी नेटवर्क की इसू की वज़े से और मैं आज थोड़ा सा रिकॉर्डिट क्लास दे रहा हूं ताकि आप सभी लोगों की जो परिक्षा है वो समय पे आपका सलेबस और कम्प्रीट कराया जाए तो आशा करते हैं कि आप सभी लोग हमारे वीडियो को देख रहे होंगे और जितने भी साती पहली वार चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक और सेयर करें तो चली कल जो हमने क्लास करायी थी उसके आगे के जो कुस्चन हैं हम इस वीडियो में करा रहे है तो पहला कुस्चन है बैल्ट फास्टनर का नाम क्या है तो यहां पे आपको एक फास्टनर दिया हुआ है तो चार अपकर इसक्रीन पे हैं जिसमें आपका wire type, एक है lagrela type और दूसरा है alligator type और तीसरा है आपका secret plate type तो देखिए इस question का जो right answer हो जाता है आपका alligator belt fastener यानि आपका option यहाँ पे जो right answer होगा तो यह जो आपका यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यह fastener जो है आपका alligator type का है और अगर fastener की बात की जाए तो यहाँ चार से पांच प्रकार के आपके fastener पढ़ाए जाते हैं जो निम्नी प्रकार है वो कौन-कौन से हैं सबसे पहले हम बात करते हैं पहला है आप तार प्रकार का belt fastener होता है एक तार प्रकार का तार प्रकार का belt fastener ठीक है ना बेल्ट फास्टनर और दूसरा होता है लारगेली प्रकार का वेल्ट फास्टनर और तीसरा होता है जैक्सन प्रकार का वाल्ट फास्टनर और तीसरा चौथा होता है आपका crescent और पांचमा होता है आपका alligator type का तो ये आपका जो है वो आपका alligator type यानि C आपका option बिल्कुल सही जवाब हो जाता है अगले questions की ओर चलते हैं अगला question देखते हैं क्या आपका और ये very important questions है इसमें ये पूशा गया gear का नाम क्या है ठीक है तो आपको इस gear का नाम बताना है क्या है इस gear का नाम ठीक है तो चलिए आपको यहाँ पे चार option दिये गए और सही आपको option देख करके सही answer आपको बताना है तो चलिए यहाँ पे ये जो है आपका option A कह रहा है spur gear, matter gear, high port gear या फिर आपका hearing bond gear तो question number आपका जो 37 है इसका जो right answer हो जाता है सही जो जवाब हो जाता है आपका matter gear कहा जाता है इसका B option आपका right answer है अब जो matter gear होता है इसका जो कहां पे यूज किया जाता है ठीक है तो जो दो वेवल gear परस पर matching pool करते हैं जो ये दो वेवल gear है एक gear ये है वेवल gear और एक ये वेवल gear है तो ये क्या कर रहा है आपस में क्या कर रहा है matching pool करते हैं ठीक है या समकोंड गती पर इस थानांतरित करने की समकक्ष हों तो उसे matrix gear कहते हैं ठीक है और 90 degree का कौंड पर परस पर संपर्क में फिट होते हैं ठीक है तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है इन पर 45 degree के कौंड भी जो इन पर जो दाते बने होते हैं इनके 45 degree का कौंड होता है तो ये very important है ठीक है important चीजें जो हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं के साथ कई सारी चीजें को हम discuss करते हैं एकले questions की बात करते है next question आपकी screen पे यहाँ पे पूछा गया है belt drive में X के रूप में चिन्नित भाग का नाम क्या है तो आप यहाँ पे एक देख पा रहे हैं एक pulley है और इस pulley का नाम पूछा गया है यहां पर जो X वाला भाग है, इस वाले भाग का नाम पूछा गया, देखी, इस step पुली है, यह drive पुली है, यह driven पुली है, यह फिर आपकी जोकी पुली है, तो देखी, मैं आपको एक एक चीजों को जितने भी option है, यह सारे ही option आपको clear करा देता हूँ, कि कौन सी चीज को क clear कराता हूँ, तो यहां पर चलिए, सबसे पहले हम बात करते है, step पुली, step पुली यहां पर कौन सी हो जाती है, देखी, step पुली की अगर हम बात करें, तो सबसे पहले step पुली हम यहां पर हम समझेंगे, देखी, यह वाला है आपका driven, यह वाला जो है आपका, इसको कहा ज पुली ठीक है ना? । ड्राईवर पुली ठीक है अगर इसकी बात की जाए तो यह हो जाती है आपकी क्या जोकी पुली ठीक है तो यह तीनों चीजें आपकी डिसकस हो गई है ठीक है अगर बात करें इस बाले भाग की अगर हम बात करें तो यह driven side हो जाता है क्या हो जाता है driven side हो जाता है तो इस question का जो right answer हो जाता है dear friend वो आपका यह आपका यहाँ पे जोकी पुली यानि D option आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है इसी के साथ next question क्यों चलते हैं अगला question सापकी screen पे किस पिरकार का gear rotary charge को रैखिक चाल में बदलता है अब यह question very important है कौन सा जो gear है वो rotary charge को किस में बदलता है रैखिक चाल में बदलता है तो gear से संबने बहुत सारे question आपके पूछे जाते हैं तो यह चीज आपको ध्यान रखने है ठीक है तो देखिए इस question का जो right answer हो जाता है 39 का जो right answer हो जाता है आपका C option सही है rack और pinion ठीक है ना कौन सा सही जवाब हो जाएगा rack और pinion ठीक है ना तो यहाँ पे सही जो जवाब हो जाता है rack और pinion आपका right answer हो जाता है चलिए तो यहाँ पे rack और pinion यह आपका right answer हो जाता है ठीक है तो ये रेक और पिनियन गेर कहा जाता है इसको ठीक है इस तरीके का जो होता है ये होता है आपका रेक और पिनियन गेर ठीक है ठीक है अब इसमें क्या होता है ये सीधी रेखा की गती में तथा इसके बिप्रीत परिवर्दित करने के लिए परियोग किया जाता है ठीक है तो बिल्कुल मिलाकि यह आपका D तो यह इस पर घूमता है, तो यह हाइपोईट गियर कहा जाता है, ठीक है, अगर हम बात करें, हॉर्बॉन जो होता है, हॉर्बॉन, तो हम इनके सारे एक एक चित्र आपको किसी भी दिन, सारी चीजों को हम डाल देंगे, ताकि आप सबी लोग जो गियर होते हैं, इनको आप पहँचान सकें, ठीक है न, तो चलिए, हॉर्बॉन गियर इसी तरीके से होता है, आपका, ठीक है, कुल मिला के, इसमें क्या होता है, कि ये इस टाइप में कटे होते हैं, इसके खांचे है न, और इसमें दो गियर होते हैं, एक उपर से यहां पे लगा हुआ होता है, तो य रहा आपका यहाँ पर हो जाता है इसकी उप्यत्त हो जाती है यानी जो आपकी farce की की चोड़ाई हो जाती है यहाँ ठीक है भीज की छोड़ाई अब अग्ब्र 중 की बहती है तो ये वाला भाग भाग जो ने motivate यहां पर यहां पर इस में थोड़ा सा डाउट है और यह मेरे इसाब से जिए यूनिवर्सल कपिलिंग होना चाहिए ठीक है ना, 45 कुश्चन नमिater ठीक है तो इस कुश्चन पकी तelin का तो रही डॉसर है यहां पर कुछ लोग प्लेट कपलिंग कहते हैं ठीक है भाकॵी का हम क्लिर करके आपको बता ही देंगे चलिए अगले लिगुश्चन की इस टाइप की जो पुली होती है वी आकरती की ठीक है ना तो यहां पे जो आपका यह इसका मतलब क्या होता है क्राउन क्यों होती है इसका मतलब यह होता है तनाव को बढ़ाने के लिए तनाव को कम करने के लिए बैल्ट को केंद्री किरत रखने के लिए या फिर पुली को फ यानि Central में रखने के लिए इसका उप्योग किया जाता है यानि इसी option आपका बिल्कुल सही जवाब है चलिए अगले questions की बात करते हैं और आप सभी लोग comment हमें बताया करें कि कि इस तरीके के आपकी questions हैं और क्या आप लोग चाहते हैं कि इस तरीके के जो questions हैं आपको selected questions और भी दिये जाएं ठीक है था कि आप अपने परिक्षाम अच्छा स्कूर करके आएं चलिए बिनिर्माड के दोरान की गई कि विदियों का कौन सा आलेखी प्रतिनिदित्य है जोब कार्ट पाई चार्ट या प्रक्रिया चार्ट या बैच रिकॉर्ड फॉर्म या फिर बैच प्रोसेसिंग फॉर्म तो इस question का जो राइट आंसर हो जाता है 47 का यहाँ पे process चार्ट आपका राइट आंसर हो जाता है बी option आपका बिल्कुल सही जवाब है इसी के साथ अगले questions की ओर चलते हैं अगला question next है सूखे belt की gripping power को कैसे सुधारा जाता है जोकी फुली के दोआरा देखी जाएक हमने आप लोगों को बताया था कि इस तरीके से जोकी पुली का काम क्या होता वो भी एक यही काम करती है जो इसकी जो gripping होती है याई कि लूज हो जाता है तो उसको सुधारने का काम करता है ठीक है तो यहाँ पे जो right answer हो जाता है apply य के तो आपका option भी बिल्कुल सही जवाब हो जाता है इसी के साथ अगला question next आपकी screen पे यहां और इसमें पूछा गया है किस प्रकार के belt fastener का उपयोग भारी machine पर किया जाता है जो भारी machine होती हैं उसमें किस प्रकार के belt fastener का उपयोग किया जाता है तो यहां पे चार option है wire belt fastener, jackson belt fastener और फिर lag rail type या फिर आपका crunched plate belt fastener question number 53 का जो right answer हो जाता है आपका option यहां पे D आपका सही जवाब है ठीक है तो dear यहां पे D आपका बिल्कुल correct answer हो जाता है इसी के साथ अगले questions की बात करते है एक्स की रूप में चिनित भाग का नाम क्या है जिस्ट अभी हमने यहां पे discuss किया था तो इस question का right answer हो जाता है आपका addendum यानि option B आपका सही जवाब है question number यहां पे option B बिल्कुल सही जवाब 54 का ठीक है तो यह सारी चीजें देखिए face की चोड़ाई आपको पता ही है यह वाली width की चोड़ाई हो जाती है यहां से यहां तक कौन सी यहां से यहां तक तो यह आपकी width की चोड़ाई हो जाती है ठीक है sorry चलिए अगले questions की बात करते next अब यहां पे एक gear का नाम पूछा गया है यह कौन सा gear है ठीक है तो आप लोग इस question का answer बताएंगे तो क्या हो जाए का इस question का right answer option A कैरा meter gear, waveal gear, high point gear या फिर worm shaft album, worm gear तो देखिए इस question का जो right answer हो जाता है यह आपका waveal gear अनी, B option आपका यहां पे बिलकुल right answer है B is the right answer है अगले questions की बात करते हैं, copper के isk का नाम क्या है, copper के isk का नाम क्या है तो देखिए इस question का right answer क्या हो जाता है, galena है, blade है, box side है या फिर malachite है तो इस question का right answer जो है आपका, D option आपका बिलकुल सही जवाब है, malachite option, D आपका बिलकुल correct answer है यह very important questions है, selected questions है, आपको पर एक शाम सो प्रतिसाद देखने को मिलेंगे याँसे पीतल धातू के alloy कौन से है, तावा और 10 है, या फिर आपका तावा और चेस्ता है, तावा और सीशा है, तावा और निकेल है तो 57 का जो right answer हो जाता है आपका option B आपका बिल्कुल सही जवाब है copper and zinc का आपका किसका पीतल का जो है आपका पीतल का जो है आपका क्या ये होता है आपका alloy ठीक है तो option B सही जवाब है इसी के साथ अगले questions की बात करते हैं अगला question है बिमान उद्द्योगों में ब्यापक रूप से aluminium का उप्योग क्यों किया जाता है देखी जो आपके जहाज बगएरा होते हैं उनमें aluminium का उप्योग क्यों किया जाता है हलका बजन होता है hard और vital होता है या फिर इसकी high tensile strength होती है या फिर कम तापिये चालगता होती है लो thermal conductivity ठीक है इस question का जो right answer हो जाता है 58 का क्योंकि आप सभी को पता है कि aluminium क्या होता है हलका होता है ठीक है मजबूत ही होता हलका होता है तो इसलिए बहुत ज्यादा weight नहों इसलिए इसको यहाँ पे option ए रखा जाता है या आपका light weight होने के कारड इसका ज्यादा उप्योग क किया जाता है इसी के साथ अगले questions की अगर हम बात करें तो अगला question आपको स्क्रीन पर मेरी most important question है lead and lead and leaded gun metal में तावा जैसता और tin की composition क्या होती है तो इस question का आपको सही जवाब बताना है चले तो यहाँ पे इस question का जो right answer हो जाता है question number 68 का सही जवाब जो हो जाता है आपका D option आपका सही जवाब है sorry यहाँ पे D आपका सही जवाब है यहाँ पे copper 85 प्रतिसत C सा 5 प्रतिसत जस्ता जो है आपका 5 प्रतिसत और 10 है आपका 5 प्रतिसत इस प्रिकार से आपका यह right answer D हो जाता है सही जवाब अगले questions की बात करते हैं उस Mr.दhatu का नाम क्या है जिसमें ताबा और जस्ता होता है कौन सा है तो देखिए यह जो आपका right answer हो जाता है यहाँ पे 69 का जो right answer हो जाता है आपका देखिए यहाँ पे किसमे किसमे तावा और जस्ता किसमे होता है यह पीतल यानि की ब्रास में होता है तो option आपका भी बिल्कुल सही जवाब है इसी के साथ अगले questions की ओर चलते हैं अगला question यह देखी यहाँ पर हर बार question पूछा जा रहा है कई बार question ही आ चुका है तो X की रूप में चिंद आपको बताना है देखिए flank है root circle है face की चोड़ाई addendum देखिए face की चोड़ाई आपको पता है यह होती है ठीक है addendum आपकी यह होती है यह आपका addendum हो गया face की चोड़ाई यह हो गया तो यह दो तो है नहीं आप बचा root circle और flank तो इस question का right answer 72 आपको पताना है सही जवाब तो 73 आपकी screen पे belt drive में जो की पुली का ओदे से क्या है tension बनाए रखने के लिए tension कम करने के लिए या फिर belt को केंदरी करत रखने के लिए या पुली को freely घुमाने के लिए 73 का right answer और इसका सही जवाब आप लोगों को बताना है तो tension बनाए रखने के लिए तो इसका right answer है maintain the tension आपका option बिल्कुल correct answer हो जाता है इसी के साथ next question आपकी screen पे 74 और इसमें पूछा है रेंगना और फिसलना के बिना कौन सा power drive नियंतरित बेग पर गती संचारित कर रहे का rope drive, gear drive, pulley drive या फिर chain drive 74 का जो सही जवाब है आपका तो ये आपका right answer है देखिए जो chain वाली जो आपकी gear होता है उसमें किसी परकार की कोई फिसलने का कोई वो नहीं रहता है ये आपका जो gear होता है वो भी आपका फिसलने का वो नहीं होता है तो यहाँ पे जो right answer आपका हो जाता है वो आपका क्या सही जवाब हो जाता है chain drive देखिए अगर pulley पे अगर कोई पटी चड़ी हुई ह तो कई बार वो फिसल जाती है लेकिन chain वाला system फिसलता नहीं है तो आपका right answer D बिल्कुल सही जवाब है अगले questions की बात करते हैं इस pulley का परकार का नाम क्या है तो इसका आपको सही जवाब देना है इस pulley का जो right answer हो जाता है 79 का आपका सही जवाब है यहाँ पर option flat pulley यानि B option आपका correct जवाब है यहाँ पर B option आपका बिल्कुल सही जवाब है चलिए इसी के साथ अगले questions की चलते हैं कौन सा gear बहुत सांती से चलता है ठीक है तो देखिए जो आपका सही जवाब है इस question का बहुत सांती से चलने वाला जो gear है आपका वह आपका helical gear होता है helical gear क्या होता है देखिए helical gear तिर्चे होते हैं ठीक है तिर्चे होते हैं तो एक भाग पहले चलता है यानि तिरच्छा चलता है तो यहसे माल लिजे कि आप इधर से चलेंगे ठीक है तो दूसरा वाला आगई निकल जाएगा तो यह बहुत सांती से चलता है यहनि इसमें आवाज बहुत कम होती है ठीक है ना जैसे आप थोड़ा सा अगर बात करें तो आप खुछ जब चलेंगे तो पूरा पैर चलेंगे तो आपकी आवाज आती है ठीक है ना और अगर हम किसी को दवे पैर जाते हैं तो सबसे पहले हम 80 रखते है या फिर 50 रखते है उसकé बात 80 रखते हैं तो क्या होता है वो आवाज कम करता है तो इसी तरीकश से आपका हैलिकल गेर इसी सिद्द्धान पर कारे करता है घ्ञा पर ऐसे आवाज ये कम करता है अगला कुश्चन है बैज संक्या आवंटन की तारीक उत्पादन की पहँचान और बैज के आकार का पता लगाने के लिए कौन से प्रलेखन रिकॉर्ड का उप्योग किया जाता है प्रोसेसिंग चार्ट, जॉब चार्ट, आपरेशन फ्लो चार्ट या फिर बैज प्रोसेसिंग रिकॉर्ड कुश्चन नमर 81 का जो राइट अंसर है वो आपका सही जवाब है आपका जॉब कार्ड यानि किसी भी चीज की हम क्या क्या चीज है बैज संक्या आवंटन तारीक और उत्वादन की आकार की जो पेंचान होती है वो हम जॉब कार्ड से हम पता करते हैं आप्शन बी आपका बिलकुल सही जवाब है इसी तरीके से नेक्स्ट कुश्चन आपका गेर का मैकनिजम यानि यह कौन सा गेर है वो आपको बताना है 82 का तो 82 का जो राइट आंसर है आपका यहां पर रैक एंड पिनियन जस्ट अभी हमने आपको एक कुश्चन अभी दिखाया था उसमें आपका हमने इस तरीके से बनाने का परियास किया था तो वही रैक और पिनियन जो है आपका यह गेर है तो इसका राइट आंसर सी इस राइट आंसर है इसी के साथ आंसर हो जाता है आपका यहां पर C option आपका बिल्कुल सही जवाब है यानि आपका 0.24 प्रतीसत आपका सही जवाब है और इसी के साथ next question आपकी स्क्रीन पर है मेलकाइट आइसक में तावा का प्रतीसत कितना होता है 0.2, 0.3, 0.55, 0.8 तो 84 का जो राइट आंसर हो जाता है आपका यहां पर 0.55 यानि C option आपका बिल्कुल करेक्ट है यहां पर बिल्कुल राइट आंसर है इसी तरीके के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेर करें और यह आखरी कुश्चंस आज की वीडियो का आसा करते हैं कि यह वीडियो आप लोगों के लिए काफी हैलफुल और परिक्षा उप्योगी रही होगी तो चलिए आखरी कुश्चंस देखते हैं कौन सी धातू मूल रूप से तावा औ चलिए